Hi everyone, Gillz Mentor की ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका वेलकम करता हूं। आज हम लोग नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, यानी तकरीबन तकरीबन हम लोग आपको 1800 से 2000 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो आपको करवाएंगे, क्योंकि हमेशा ऐसे पेपर्स हैं जहां पर वेटेज हमेशा ज़्यादा रहता है, जैसे कि हरियाणा जीके हैं, लोकल गवर्नमेंट के एग्जाम्स हैं, तो ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो वही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सेट है, हम लोग उन्हीं पे डिस्कशन करेंगे और आपको अच्छे से तरीके से मैं प्रिपेयर करवाने की कोशिश करूंगा। हर एक क्वेश्चन को हम लोग डीप तरीके से पढ़ेंगे ताकि आपको किसी भी दूसरी जगह से बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहे। जैसा कि इसमें बताना चाहूँगा कि PATWARI की पोस्टें हैं टोटल, जैसे पाँच फाइव डबल एट हैं या इलेवन हंड्रेड हैं। इसी बीच में ग्राम सेवक हो गया या क्लरिकल के लिए हैं, POLICE के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी कि आप आराम से घर बैठ के तैयारी कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि एग्जाम्स बहुत जल्दी भी हो सकता है, आपके पास समय नहीं है, क्योंकि आगे माना ऐसा जाता है कि अक्टूबर या नवंबर में यहाँ पर इलेक्शंस हो सकते हैं। तो उसके नज़र में अगर हम देखें तो एग्ज़ाम बहुत जल्दी कंडक्ट होगा और बहुत जल्दी ही इसका रिजल्ट होगा। तो इसके लिए आपको मैं सब पहले भी मैं बता चुका हूं कि आप किसी पर्टिकुलर बुक को रिवाइज के लिए पढ़ सकते हैं, बट उस बुक को लेके मत बैठिएगा। आपको ज़रूरी ये होगा कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उन पर नज़र दौड़ाइएगा, कोशिश करें कि उनको फटाफट जितना मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम हो सकता है आप उनको कवर कर लें। तो हम लोग ऐसे ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पे डिस्कशन करेंगे। तो अगर आपने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, और ताकि हम लोग आगे विस्तार से पूरी डिस्कशन और पूरी सीरीज को कंटिन्यू करते रहें। तो मैं आपको लेके चलता हूं पेपर सेट पर, और प्लीज़ आप इसको शेयर कर दीजिए। ये पेपर में एक क्वेश्चन सेट है वो मैक्सिमम हिंदी के अंदर है, तो मैं कोशिश करूंगा कि हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, हरियाणा के महेंद्रगढ़ क्षेत्र में कौन सा गण विद्वान था? ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मैं आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले तो आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। नोट करते चलिएगा, हम कोशिश करेंगे कि थोड़ी सी स्पीड को तेज रखेंगे ताकि हम कम समय के अंदर मैक्सिमम क्वेश्चंस कवर कर सकें, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसका सही आंसर होगा, ठीक है, आपको याद रखना होगा उर्ज नाइन, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर आपको महेंद्रगढ़ के बारे में पूछा जाए तो हरियाणा का डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, और इसकी ये कब बना था? फर्स्ट नवंबर, ध्यान रखना 1966 को बना था। और इसका जो मुख्यालय है वह कहाँ पर है? नारनौल के अंदर है। इसका जो एरिया की बात करते हैं तो 1899 किलोमीटर स्क्वायर है, राइट, ये भी आपको ख्याल रखना होगा। और इसमें जो मेन चीज़ें पूछी जा सकती हैं ना, वो मेन चीज़ें ये पूछी जा सकती हैं आपको, इसमें और कुछ नहीं पूछा जा सकता है कि जो विजिटर प्लेस होते हैं, जैसे हिंदी में कहते हैं हम पर्यटन स्थल होते हैं, पर्यटन स्थल महेंद्रगढ़ में पूछा जा सकता है। तो सबसे पर्यटन स्थल की बात करते हैं तो ये है धोसी तीर्थ स्थल है। ठीक है, यहाँ पर आपको याद रखना है धोसी तीर्थ स्थल हो गया।
उसके बाद में होता है चामुंडा देवी मंदिर, तो ये मंदिर पूछा जा सकता है आपसे, तो आपको याद रखना होगा चामुंडा देवी मंदिर हो गया। नंबर तीन की बात करूं तो भगवान शिव मंदिर यहाँ पर है। और दरगाह हाँ, जो कि हमजा पीर है ना, हमजा पीर के बारे में पेपर में पूछा गया था पिछली बार की एचएससी हमजा जी, हमजा पीर की दरगाह है वो इनमें से किस जगह पर है, तो महेंद्रगढ़ इसका सही आंसर होगा, ये भी आपको याद रखना होगा। क्वेश्चन नंबर दो के अंदर पूछेंगे बाबर ने हरियाणा को किन सरकारों में विभाजित किया, तो इसका सही आंसर आप सबको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, करेक्ट बताने की कोशिश करूंगा, दिल्ली, मेवात, हिसार व सरहिंद। ठीक है, तो सरहिंद ये आपको ध्यान रखना है, चार जगहों की सरकार थी उसमें मिला दिया था। बाबर की बात है तो मुगलों का पहला शासक था जो भारत में आया था और यही मुगलों को लेकर आया था। तो 1526 के अंदर इनका बैटल हुआ था, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अब इनके सारे बैटल्स आपको कैसे याद रखने हैं वो मैं बता देता हूँ। ठीक है, तो आपने याद रखना है कि पंखा चला घर में, ये आप याद रखिए। पी फोर हो गया पानीपत, चे फोर हो गया आपको याद रखना है चंदेरी, गै फोर घाघरा और मैं फॉर आपको याद रख लेना है। बहुत ही बहुत ही सिंपल है, मैं वाला आपने बताना है अंत में क्या है। तो ये बताना चाहूँगा कि 26, 27, 28 और 29 यह याद रखिएगा। और 30 के अंदर इसकी डेथ होगी थी, इसके बाद में इसका जो पुत्र था हुमायूं, उसने राजगद्दी बाबरों की संभाल ली थी, मुगलों की, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, इनमें से किस स्थान से समुद्रगुप्त के सिक्के प्राप्त हुए हैं? जो समुद्रगुप्त था ना, तो गुप्त जो डायनेस्टी थी उनकी बात करूं, कॉइन्स आपको मिले हैं, कहाँ से मिले? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। याद रखिएगा कि Mitathal is the right answer है, मिताथल। ठीक है, तो ये भी आपको ख्याल रखना है, पेपर के संदर्भ में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। चौथा क्वेश्चन नंबर आ गया चौथा, किस भूगर्भिक की बात हो रही है काल के अंदर हरियाणा राज्य में नदी, नाले, पहाड़ आदि का सुचारू रूप से निर्माण हुआ है, तो ये किसके काल के अंदर पूछा जा रहा है, तो इसका भी सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। ये भी आप क्या याद रखिएगा, मेसोजोइक काल के अंदर हुआ था। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, भौंकने वाले हिरण का निवास किस वन्यजीव अभयारण्य में है? ठीक है, तो ये आपको बताना है कि वाइल्ड लाइफ कौन सी सेंचुरी है जहां पर भौंकते हैं, कौन सी हिरण भौंकते हैं, तो ये भी बड़ी अजीब सी बात है, तो ये पेपर में आपसे पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पांचवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, इसमें होगा ऑप्शन नंबर सी, कलेसर वन्य जीव अभयारण्य, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। उनसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट आपको ये भी बातों का ध्यान होना चाहिए। अगर कहीं ना कहीं बीच में अगर ये बातें निकल कर आ जाती हैं कि हरियाणा के बारे में टोटल डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो 22 हैं, ठीक है, 22 जिले हैं यहाँ पर। टोटल मंडल की बात करें तो यहाँ पर 6 मंडल हैं। उपमंडल की बात करें तो टोटल यहाँ पर 72 हैं। अगर तहसील की बात करें तो 93 हैं, ठीक है। अभी अगर बताने की कोशिश करूँगा, हालांकि ये डाटा चेंजेस हो चुका है, ठीक है, तो ये प्रीवियस ईयर जो इन्हीं सेट के अंदर आए थे वही डाटा के अकॉर्डिंग मैं आप सबको बताने की कोशिश करूँगा। क्लियर। आपको पेपर में कैबिनेट के संबंधित बहुत ही कम चांसेस हैं भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, बिकॉज आगे इलेक्शन है और कैबिनेट के संदर्भ में बहुत ही कम चांसेस हैं कि क्वेश्चंस आपसे बन सकते हैं, पूछने लायक पूछे जा सकते हैं।
जहाँ तक बात आती है कि बेसिक क्वेश्चन आपको याद रखना है जो आउट ऑफ स्टेट्स हैं, कैपिटल इसकी चंडीगढ़ है, बल्कि चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है, फिर भी उसको पंजाब एंड हरियाणा की कैपिटल बनाया गया है। हरियाणा का जहाँ तक बात आती है कि एरिया की, तो डबल फोर टू वन टू याद रखिएगा, और मैं आपको लॉजिक से बहुत सारी चीज़ें याद करवाऊंगा। जहाँ तक बात आती है कि एरिया वाइज जो हरियाणा है उसका नंबर कौन सा है, तो उसका नंबर है भैया ट्वेंटी वन, ठीक है। अब अगर पूछा जाए तो कौन सी सेंचुरी चल रही है, तो ट्वेंटी फर्स्ट, इक्कीसवीं सदी चल रही है, तो आपको यहाँ से याद रखिएगा। अब बात करते हैं कि टोटल जैसे कि इंडिया के एरिया का कितने परसेंट एरिया है वो हरियाणा का है, तो इसका 1.34 है, 1.3% एरिया है वो किसका है, हरियाणा का है। तो यही मैं चीज़ें आपको मेन मेन बताता चलूंगा। हालांकि जो ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ना, जैसे कि इंपॉर्टेंट है कुरुक्षेत्र से पूछा जा सकता है, सिरसा से, हिसार से, भिवानी से, इसके अलावा जैसे कि यमुनानगर हो गया, पंचकुला हो गया, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, अम्बाला हो गया। तो ये मेन जो टॉपिक्स हैं, मेन जो पॉइंट्स हैं, मैं सारे आपके सामने डिस्कशन करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखते हैं नेक्स्ट। हरियाणा में गेहूं अनुसंधान संस्था स्थित है। हरियाणा में गेहूं, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप सबने बताना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तो पेपर में पूछा जा सकता है। तो छठे क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी होगा, करनाल। तो करनाल याद रखिएगा, करनाल इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब करनाल के बारे में थोड़ा सा कोशिश करो कि आपको सारी चीज़ें यहीं पर याद हो जाएं। अगर करनाल हमारे ऑप्शन के अंदर इसका सही आंसर आया है तो मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से क्लियर करवाऊंगा, ठीक हो। ये सभी डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पूछे जा सकते हैं, बट जो करनाल से पूछा जा सकता है वो ये है। करनाल की बात करते हैं तो इसका इसको कब बनाया गया था, उन्नीस सौ छियासठ को बनाया गया था, ठीक है। और इसके एरिया की बात करते हैं तो पच्चीस बीस यानी इसका टोटल एरिया है, ठीक है। अब यानी यहाँ पर आपको क्या क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं, आपको पर्यटन स्थल पूछे जा सकते हैं। तो पर्यटन स्थल में नोट करिएगा अगर कॉपी पेन है तो कर्ण झील के बारे में पेपर में पूछा गया था, तो ठीक है, कर्ण झील कहाँ पर है, कर्ण झील कहाँ पर है याद रखिएगा, करनाल के अंदर है। इसके अलावा आपको पूछा जा सकता है कि उचाना, जो उचाना है वो कहाँ पर है, तो उचाना या आपको पुणका पुल मजार पूछा जा सकता है, तो ये भी कहाँ पर है याद रखिएगा, करनाल के अंदर है। इसके अलावा जहां तक बात आती है कि अगर पॉपुलेशन वाइज हम देखें तो हरियाणा में कौन सा इसका प्लेस बनता है, तो इसका पांचवा फिफ्थ रैंक बनती है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना होगा। इसके बाद में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर और आपको करनाल के लिए याद रखने होंगे। जहां तक बात आती है कि इसमें करनाल की पर्टिकुलर यहाँ पर जो खनिज क्या होता है, तो ज़्यादातर यहाँ पर क्या होता है, अगर आपको ये चीज़ें पूछी जा सकती है तो यहाँ पर क्या होता है, सोरा, ठीक है, ये आपको याद रखनी होगी। करनाल में कौन सी रिवर गुजरती है यहाँ से, तो ये आपको याद रखना होगा कि यमुना यहाँ से निकलती है। अब जहाँ तक फैक्ट्स इसके और याद रखिएगा कि यहाँ पर जो फैक्ट्रीज हैं, इंडस्ट्री हैं, वो क्या क्या हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि शुगर की याद रखिए, चीनी की, इसके अलावा जैसे शू की हो गई, ठीक है, जूता बनाने की, और इसके अलावा जैसे कि रिफाइंड जो मैं कह सकता हूँ कि रिफाइंड घी है ना, जितना भी है ये यहाँ पर बनता है, तो ये भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि इसको हम लोग इंडस्ट्री पर्टिकुलर नहीं कह सकते, लेकिन कुछ फैक्ट्स इसके हैं वो आपको याद रखने होंगे, ठीक है।
इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको पेपर के अंदर पूछा जाता है, ठीक है, कुछ फैक्ट्स अगर आपको इन्हीं के द्वारा पूछे जाते हैं, जैसे प्लेयर्स के बारे में पूछा जा सकता है कौन सा प्लेयर कहाँ से है, इसके क्वेश्चंस बन सकते हैं, पेपर में आ सकते हैं, वो भी आपको याद रखने होंगे, ठीक है। इसके अलावा जैसे यहाँ पर हिसार के बारे में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। हिसार को कब बनाया गया था? हिसार भी उन्नीस सौ छियासठ में बना था। तो ये भी अगर इसका एरिया पूछा जाए तो एरिया इसका याद रखिए 3983 किलोमीटर पूछा पूछा जा सकता है आपको। इसके अलावा अगर पूछा जाए कि पर्टिकुलर जैसे यहाँ पर पर्यटन स्थल कौन सा है तो आपको याद रखना है कि ब्लू बर्ड कहाँ पर है, ब्लू बर्ड हिसार में है, ब्लू बर्ड हिसार में है। अगर यूनिवर्सिटीज पूछी जाए तो चौधरी चरण सिंह जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी है, वो हिसार के अंदर है। अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय संस्था जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनसे पूछा जा सकता है, जैसे राष्ट्रीय अश्व शोध, ठीक है, अश्व शोध के अंदर कहाँ पर है, ये यहीं पर है। केंद्रीय भैंस जो बफलो का है तो वो भी रिसर्च सेंटर यहाँ पर है, तो ये भी आपको याद रखना होगा। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं यहाँ पर, इंडस्ट्रीज़ के पूछे पूछा जा सकता है। एग्रीकल्चर जो जितना भी जैसे कि यंत्र बनते हैं तो वो यहीं पर बनते हैं। और इसके अलावा जैसे कि हैंडलूम जो कपड़ा है वो भी इसी का यहीं पर बनता है, कपास की छंटाई भी यहीं पर होती है। तो ये फैक्ट्स इनके याद रखना है आपको। नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड कहाँ पर है, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होगा, यानी मैं क्वेश्चन के साथ में हर एक क्वेश्चन की जबरदस्त तरीके से आपको एक्स्ट्रा चीज़ें याद करवाने की कोशिश करूंगा। तो इसका सही आंसर क्या है, करनाल है। तो ये आपको याद रखना है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट इस जो डेवलपमेंट बोर्ड है वो कहाँ पर है, करनाल के अंदर है। करनाल डिस्ट्रिक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत बार पेपर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। हालांकि मैं अभी थोड़ी देर पहले इसके बारे में डिस्कशन करके आपको बताए थे सभी क्वेश्चन, तो आप प्लीज़ याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं कि दक्षिण हरियाणा में अरावली पहाड़ियों के भाग तथा पंचकुले जिले की मोरनी पहाड़ियों के भाग उपयुक्त हैं। तो ये कहाँ पर है? क्वेश्चन नंबर आठ का जो सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा बी, पवन ऊर्जा हेतु, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना होगा। अगर पेपर में पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा हरियाणा के अंदर कौन सी पहाड़ियां हैं, ठीक है, हिल्स स्टेशन के बारे में पूछा जा सकता है कि सब कौन सी ज़्यादातर सीरीज है, तो भी आपको अरावली ही बतानी होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेवाड़ी जिले का कौन सा उद्योग संपूर्ण भारत में प्रसिद्ध है। रेवाड़ी के बारे में पूछा गया अभी, तो बताइएगा प्लीज़, इसका सही आंसर बताना है आप सबको। कोशिश करें आप जितने भी स्टूडेंट्स इस सेशन को देख रहे हैं, कोशिश करें अपने आप को चेक करने की। हालांकि आप यूट्यूब पे हज़ारों गुरुजन से पढ़ेंगे, बहुत सारे टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं इंपॉर्टेंट कि जो आपके दिल और दिमाग के आसपास होती हैं और वैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, आप इग्नोर मत करिएगा। तो इसका सही आंसर क्या बनेगा, इसका है पीतल बर्तन के लिए, ठीक है। तो इसके लिए याद रखिएगा पीतल बर्तन के लिए उद्योग बहुत फेमस है, तो ये पेपर में पूछा जा सकता है। जहां तक बात आती है रेवाड़ी की, तो रेवाड़ी को कब बनाया गया था, तो नाइनटीन, माफ करो, 1989 के अंदर बनाया गया था। टोटल एरिया की बात करें तो 1594 किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या पूछा जा सकता है, मेनली वही चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि पर्यटन स्थल क्या क्या है यहाँ पर। तो आपको सबसे पहले क्या पूछना है, देखो इसके अंदर क्या है, फॉरेस्ट एरिया यहाँ पर, ठीक है।
वो भी पूछा जा सकता है। या आपको मेन जो इसमें पिछले पेपर में पूछा गया था कि राव तेज सिंह तालाब कहाँ पर है, ठीक है, तो ये आपको राव तेज सिंह तालाब कहाँ पर है, रिवाड़ी के अंदर है। बाग वाला तालाब कहाँ पर है, वो भी रिवाड़ी के अंदर है, ठीक है। रेड मस्जिद कहाँ पर है, जो रेड मस्जिद वो कहाँ पर है, रिवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में है। हनुमान टेम्पल कहाँ पर है, रिवाड़ी के अंदर है। घंटेश्वर टेम्पल कहाँ पर है, रिवाड़ी के अंदर है, ठीक है। और आपको बालबर पूछा जाए यानी धारूहेड़ा पूछा जाए तो वो भी कहाँ पर है, हरियाणा के अंदर है। जहाँ तक बात आती है कि पर्टिकुलर मैं अगर पूछूं कि हरियाणा के अंदर ये अगर पॉपुलेशन के बेस पर, सेंसस पर, जनगणना के बेस पर हम देखें तो कौन कितना नंबर आता है, इसके ट्वेंटीथवीं रैंक आती है, ठीक है। जहां तक बात आती है रिवाड़ी के अंदर से कौन सी रिवर है वो जाती है या गुजरती है, तो मैं कह सकता हूं कि साहिबी आपको याद रखना होगा, साहिबी रिवर है जो यहाँ से निकलती है। मेनली फैक्ट्री जो इंडस्ट्रीज एरिया नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जितने भी हमें कह सकता हूँ कि नॉर्मल जैसे दाल तेल इन ये हो गए, यहाँ पर ये बनते हैं। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा गया था पिछली बार कि पेपर में ये पूछा गया था कि इसकी जो उप उप तहसील कौन सी है, ठीक है, तो वो धारू धारूहेड़ा ही है, वो पेपर में पूछा गया था। हालांकि इतना कोई ज़्यादा हर क्वेश्चन हम एक्सपेक्ट नहीं करते वैसे पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा राज्य की नई औद्योगिक नीति 2011 में औद्योगिक टाउनशिप खोलने की घोषणा की गई थी, तो बताइएगा कि किस जगह पर खोलने की घोषणा की गई थी, तो इसका सही आंसर क्या बनता है क्वेश्चन नंबर टेन का, तो इसका सही आंसर क्या बनेगा, फरीदाबाद एंड खरखोदा में, करेक्ट इसका आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। ग्यारहवां क्वेश्चन है कि दैनिक हरिभूमि समाचार पत्र निकाला जाता है, दैनिक हरिभूमि समाचार पत्र निकाला जाता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें का, तो इसका आंसर क्या होगा, B is the right answer, Rohtak इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। एक काम करो, रोहतक के बारे में सारी इंपॉर्टेंट चीजें नोट करो, जो कि सबसे पहले आता है कि रोहतक को कब स्टैब्लिश किया गया, तो इसको 1966 में किया गया था, ये पहला क्वेश्चन बन गया। अब दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि देखिए तिलियार लेक कहाँ पर है, नोट करिएगा तिलियार, ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ तिलियार जो लेक है वो कहाँ पर है, तिलियार लेक रोहतक के अंदर है। नंबर टू नोट करिएगा मेना कहाँ पर है, मेना एंड आपसे नौरंग पूछा जा सकता है, मेना एंड नौरंग, तो ये भी कहाँ पर है, रोहतक के अंदर है। शिवालय जिसे हम चिप्पल गांव के नाम से जानते हैं वो भी कहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है। रूरमल टेम्पल कहाँ पर है, रूरमल टेम्पल भी रोहतक के अंदर है। गुरुकरण तालाब कहाँ पर पूछा जा सकता है, भी ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। गुरुकरण, गुरुकरण जो अगर पॉन्ड के बारे में पेपर में पूछा गया है ये, तो वो भी कहाँ पर है, रोहतक के अंदर है। दीनी टेम, दीनी मस्जिद, ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दीनी मस्जिद कहाँ पर है, रोहतक के अंदर है। शीशे वाली मस्जिद कहाँ पर है, शीशे वाली जो मॉस्क्यू है वो कहाँ पर है, रोहतक के अंदर है। लाल मस्जिद कहाँ पर है एंड काजी मस्जिद कहाँ पर है, ये भी रोहतक के अंदर है। ये फैक्ट्स बनते हैं जो इंपॉर्टेंट आपको पेपर में पूछे जाते हैं। अब आपसे पूछा जा सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के अंदर से है कि जो कपास गिनिंग होती है या चीनी पावर लूम होते हैं वो कहाँ पर है, रोहतक के अंदर है, तो ये भी आपको ख्याल रखना होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
वर्तमान में 2010-12 में मातृ मृत्यु दर क्या है? हालांकि ये पेपर पुराना है, इस वजह से उन्होंने उस बेस पर क्वेश्चन पूछा था, तो उस वक्त इसका करेक्ट आंसर था वन, वन फोर्टी सिक्स। सेंसस के अकॉर्डिंग जो अपडेट होगी वो मैं आपके सामने शेयर करूंगा। क्वेश्चन नंबर तेरहवां है, यहाँ पर नेम ऑफ द पर्सन दे रखा है और इस साइड में आपको पर्टिकुलर रियासत दे रखी है, तो बताना है इसमें से पर्टिकुलर जैसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनमें से सही मैच क्या करते हैं। पंडित जसराज कहाँ से बिलोंग करते हैं? पंडित जसराज बताना चाहूंगा कि पंडित जसराज हिसार से हैं। और इसके बाद में आते हैं कि जोराबाई, जोराबाई कहाँ से? अंबाला से हैं। एंड कलन खां कहाँ से? रेवाड़ी से हैं। तो इसका सही आंसर ये होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखते हैं फोर्टीन। रेडियो स्टेशन बताने भैया कहाँ कहाँ पर है, जो कि हरियाणा के अंदर रेडियो स्टेशन की बात करते हैं, प्लेस पर्टिकुलर क्या का है। एक तो रोहतक के अंदर याद रखिएगा, ठीक है, रे फॉर रेडियो और रोहतक रेडियो से याद रखिएगा। हिसार हो गया, ठीक है, कुरुक्षेत्र हो गया। तो ये तीनों चीजें याद रखना। तीन बंदे हैं, एक का नाम रोहतक, हिसार, कुरुक्षेत्र है, और ये तीनों बंदे रेडियो सुनते हैं ज्यादातर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दे रखा है कि अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आला गीतों की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और पेपर में लगभग चार से पांच बार आ चुका है। तो ये चार्ल्स इलियट द्वारा ये खोज की गई थी। सत्य सिद्धांत प्रकाश की रचना किसने की थी? सत्य सिद्धांत प्रकाश की रचना की थी सत्य नित्यानंद ने, ये भी आप याद रखिए। देखो सत्य सिद्धांत, सत्य है तो इसमें सत्य है, बहुत ही सिंपल आपको याद होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, मार्कंडेय तीर्थ स्थल किस जिले में एवं किस नदी के किनारे पर स्थित है? मार्कंडेय, ठीक है। तो मैं आपको देखो बहुत ही सिंपल तरीके से क्वेश्चन बड़े अच्छे से तरीके से बताऊंगा। इसका सही आंसर क्या है? Kurukshetra is the right answer है। अगर पूछा जाए भी सबसे ज्यादा हरियाणा के अंदर कुरुक्षेत्र की हिस्ट्री बहुत ही फेमस है, ठीक है। कुरुक्षेत्र को हम देवता भूमि भी कहते हैं। कुरुक्षेत्र को हम क्या कहते हैं? देवता भूमि भी कहते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कुरुक्षेत्र का स्टेब्लिश कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया था। एक एक चीज नोट कर लो इसकी। एरिया की बात करें तो इसका एरिया कोई बहुत बड़ा नहीं है, पंद्रह सौ तीस है, पंद्रह सौ तीस यानी इस किलोमीटर स्क्वायर है पर्टिकुलर यहाँ पर, ठीक है। अब आपसे पूछा जा सकता है, एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि जो थानेसर शुरू के अंदर मैंने क्वेश्चन पूछा था पर्टिकुलर कहाँ पर है, वो भी कुरुक्षेत्र के अंदर है। अब यानी तीन सौ साठ इसमें तीर्थ हैं, देवताओं की भूमि है, सबसे ज्यादा मंदिर, सबसे ज्यादा तीर्थ जगहें पर कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र के अंदर है। देखो पेपर में पूछा गया ब्रह्म सरोवर कहाँ पर है, ब्रह्मा सरोवर कहाँ पर है, तो ये भी आपको याद रखना है कहाँ पर है, कुरुक्षेत्र में है। नेक्स्ट आ गया कि ज्योतिसर कमली वाले बाबा का डेरा, ज्योतिसर कहाँ पर है, वो भी कुरुक्षेत्र में है। कम, जो कमली वाले बाबा का डेरा था, कमली पहनते थे वो बाबा का डेरा कहाँ पर है, कुरुक्षेत्र में है। कपाल मोचन कहाँ पर है, कपाल मोचन याद रखिएगा कुरुक्षेत्र में है। बिड़ला मंदिर कुरुक्षेत्र में है, थानेश्वर मंदिर कुरुक्षेत्र में है, महाकाली मंदिर कुरुक्षेत्र में है, लक्ष्मी नारायण मंदिर, ठीक है, ठीक है। इसके बाद में पिहोवा, पंचवटी, पंचवटी याद रखिएगा कुरुक्षेत्र में है। चंद्र रूप कहाँ से है, वो भी चंद्र रूप कहाँ पर है, चंद्र रूप भी कुरुक्षेत्र में है। गीता भवन, वाल्मीकि आश्रम, ठीक है। उसके बाद में कमलनामा तीर्थ, कालेश्वर तीर्थ, प्राचीर, कुबेर तीर्थ, नरकात्री, कामोदा, कुरुक्षेत्र महाभारत युद्ध के लिए बहुत फेमस है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है।
एवं श्रीमद् भगवत गीता का जन्मस्थल भी कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र के अंदर है। तो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसके जुड़े हुए कि यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये भी पूछा जाता है कि सरस्वती नदी का निवास कहाँ से होता है, तो वो भी कुरुक्षेत्र से होता है। प्रमुख जहाँ तक इंडस्ट्री की बात करें तो यहाँ पर जैसे कि हथकरघा का जो फैक्ट्रीज का काम होता था पुराने टाइम के अंदर, वो भी यहाँ पर होता है, ठीक है। इसके अलावा शुगर की फैक्ट्रीज है यहाँ पर, ठीक है, इंडस्ट्री शुगर की है। इसके अलावा जैसे कि एग्रीकल्चर के संबंधित जो कृषि की जो जितने भी उपकरण बनते हैं वो भी यहाँ पर बनते हैं। मेनली जो पेपर में पूछा जा सकता है वो पूछा जा सकता है फर्टिलाइजर्स जो सिस्टम है वो उसका प्रोडक्शन कहाँ से होता है, वो कुरुक्षेत्र से ही होता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं। हरियाणा में कितने विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित हैं? मतलब ये है कि हरियाणा में जो लेजिस्लेटिव असेंबली की जो सीट्स हैं उनमें से अगर हम बात करें विधानसभा के अंदर तो कितनी रिजर्व की गई हैं। टोटल मैंने आपको डिस्कस करके बता दिया था कि नब्बे सीट हैं। अब जहां तक बात आती है अठारहवें प्रश्न की, तो इसका जो सही आंसर होगा सेवनटीन सीट है वो रिजर्व कर दी गई थी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि किस भाषा के प्रोत्साहन हेतु उसे राज्य की द्वितीय भाषा घोषित किया गया है? मतलब कौन सी लैंग्वेज है जिसे यानी पब्लिक के बीच में ज़्यादातर बोली जाती है, जिसे सेकंड भाषा कर दी गई है, तो ये है आपकी पंजाबी भाषा, ठीक है। तो पंजाबी भाषा याद रखिएगा। बीसवां क्वेश्चन है कि राज्य की कुल शहरी जनसंख्या में कितने प्रतिशत महिलाएं हैं? जो शहर की पॉपुलेशन है उसके अंदर टोटल कितने प्रतिशत यानी फीमेल हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना चाहूंगा कि ऐसे क्वेश्चंस आपको पेपर में डेफिनेटली पूछे जा सकते हैं, इसीलिए मैं आपके सामने ऐसे क्वेश्चंस बार-बार लाके रखने की कोशिश करूंगा जिससे कि हम लोग इन सेशन वाइज अच्छे से कवर करते चलेंगे, ठीक है। चलिए अब मैं इसको बताना चाहूंगा कि ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर इसका डी पैंतालीस परसेंट है, फिफ्टी फाइव परसेंट क्या है, मेल है। अब अगर पूछा जा सकता है कि यहाँ का जो कि स्टेट अगर ट्री की बात करें तो क्या है भैया, पीपल है, आपको याद रखना होगा। अब दूसरी बात है कि स्टेट बर्ड की एनिमल की बात करें तो ब्लैक बक है, आपको याद रखना, ये भी बहुत सिंपल है। दूसरा उसके बारे में फ्लावर की बात पूछी जाए तो आपको याद रखना है कि लोटस है। इसके बारे में अगर पूछा जाए कि बर्ड क्या है तो ब्लैक फ्रिंकोनिन है, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, आई थिंक तीतर है, जिसे हम हिंदी भाषा में कहें काला तीतर होता है ना, वो वाला, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। मेनली जो इंडस्ट्रीज हैं हरियाणा के अंदर वो बता देता हूँ, डिस्ट्रिक्ट और पर्टिकुलर एरिया सीमेंट का बनाने का सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, सूरजपुर में है, ठीक है। ये नोट कर लो सारी चीज़ें आप, यानी आप एक काम करिए कोई भी वीडियो उठा लीजिए, आपको ऐसी चीज़ें डीप में नहीं मिलेंगी, सिर्फ प्रश्नों के उत्तर बेशक मिल सकते हैं, ठीक है। अब मैं इसमें दूसरा बताना चाहूँगा जो साइकिल का, साइकिल इंडस्ट्री है, साइकिल इंडस्ट्री देखो, एक तो साइकिल है, सह शुरू में आता है और ये कहाँ पर है, सोनीपत में है, ठीक है, सोनीपत हो गया। अब उसके अलावा आपको कैसे याद रखना है, उसके अलावा आपको याद रखना है कि फरीद ने साइकिल ली और वो जींद के साथ यानी पलवल गया, चल पलवल चला गया, तो जींद के साथ, तो इसको लॉजिक से याद करेंगे साइकिल पर, सोनी, ठीक है, फरीद के साथ में कहाँ पर, जींद के साथ पलवल चला गया। तो यानी सोनीपत, फरीदाबाद, जींद और पलवल के अंदर पर्टिकुलर यानी डिस्ट्रिक्ट और एरिया है जहां पर साइकिल की इंडस्ट्रीज हैं। अब आता है कि इसके बारे में पूछा जा सकता है कि जो कागज है, ठीक है, कागज हम जो यूज करते हैं, इसका, इसकी फैक्ट्रीज कहाँ पर है, यमुनानगर में। याद रखिएगा कागज की कहाँ पर है, यमुनानगर के अंदर है। ये भी मैं आपको बता दूं, यमुनानगर और फरीद एंड प्लस सोनी। तो सोनी फरीद के साथ यमुनानगर गया क्या लेने के लिए, कागज। तो आप इसको लॉजिक से याद करिए कि आपका कोई फ्रेंड है सोनी, यानी फरीद के साथ यमुनानगर गया कागज लेने के लिए, ठीक है। अब यानी इसके अंदर पूछा जा सकता है कि जितनी भी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है, इंजीनियरिंग जो फैक्ट्रीज हैं, अगर मैं बात करूं कि इंजीनियरिंग उद्योग हैं, वो फरीदाबाद के लिए फेमस है, ठीक है, तो ये भी याद रखो आप। इसके अलावा जैसे कि राजस्थान में ऊन बीकानेर है, अगर हम बात करें कि यहीं पर हरियाणा के ऊन की बात करें तो हिसार और पानीपत आपको याद रखना है, ठीक है, हिसार और पानीपत आपको याद रखना है। इसके अलावा जैसे कि चमड़े की बात आती है तो चमड़ा है भैया फरीद के साथ में और जींद भी है, दोनों बंदे चमड़ा बेच रहे हैं। बोले इतनी ज़्यादा बेरोजगारी बढ़ गई है तो फरीद ने क्या किया, जींद के साथ में चमड़ा बेचना शुरू कर दिया, ठीक है। अब यानी इसके बाद में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो प्लास्टिक है, प्लास्टिक है तो प्लास्टिक का सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री फैक्ट्रीज कहाँ पर है, तो ये फरीद फरीदाबाद में है, ठीक है। तो फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट यानी हर जगह पर कुछ ना कुछ है। जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, जो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज हैं, वो कहाँ पर है, तीन चीज़ें नोट कर लो, एक तो पंचकुला है, एक गुरुग्राम है और एक है अंबाला भैया, ठीक है। तीन चीज़ें आपको याद रखनी होंगी। इसके अलावा अगर पूछा जाता है कि तांबा पीतल तो रेवाड़ी के अंदर है, चीनी मिट्टी का पूछा जाए तो गुड़गांव और बहादुरगढ़ के अंदर है, और अगर आपको पूछा जाए कि मारुति जो बनती है वो कहाँ पर इसकी इंडस्ट्री है तो वो गुरुग्राम के अंदर है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देवी रूपक योजना कब शुरू की गई थी, तो देवी रूप देवी रूपक योजना थी ये की गई थी 25 सितंबर 2002 को शुरू की गई थी। चौधरी लहरी किस जिले में संबंध संबंध रखते थे, तो चौधरी लहरी सिंह थे, ये किस डिस्ट्रिक्ट से पर्टिकुलर तो बताना चाहूँगा सोनीपत से थे, तो ये भी आपको याद रख लेना है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन हो गया 23 यानी 23 नंबर क्वेश्चन है कि हरियाणा में जो अनुसूचित जातियों में पुरुषों की जो साक्षरता दर है, यानी जितनी कितनी लिटरेसी रेट पूछा गया आपसे, तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका होगा 75.93, काफी अच्छा है। कुछ और क्वेश्चन थे, हरियाणा सरकार ने किसके लिए फेयर एंड स्कॉलरशिप कार्यक्रम शुरू किया था, तो ये किया था पर्टिकुलर जो एससी कैटेगरी के प्लेयर्स हैं उनके लिए ये कार्यक्रम शुरू किया था, ये भी पेपर में पूछा गया। पिंडारा का प्राचीन नाम क्या है, जितने भी ओल्ड नेम है वो जरूर पूछे जाते हैं, मैं आपको पर्टिकुलर सेशन के अंदर रिपीट करवा दूंगा सारे के सारे ये। तो इस 25 नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर क्या होगा, पिंडारा, यानी आपको याद रख लेना है पुंडरीका। तो देखो पिंडारा पुंडरीका लॉजिक बन रहा है, तो यहाँ पर आप याद रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको।
पार्श्वनाथ शांतिनाथ जो चक्रेश्वरी की मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई थी? तो ये मूर्तियां आपसे पूछी जाती हैं बार बार, तो ये भी आपको याद रखना है। 26 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा एस्थल बोहर, पर्टिकुलर इसका राइट आंसर है। रजिया को बंदी बनाकर दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठा था? तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया हिस्ट्री से, बल्कि एसएससी सीजीएल में पूछा गया है। तो इसका नाम क्या, इसका सही आंसर क्या होगा? Muizuddin Behram is the right answer है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि हड़प्पाकालीन सभ्यता के अवशेष कहाँ मिले? हड़प्पाकालीन जो सभ्यता थी उसके अवशेष कहाँ पर मिले थे? तो इसका सही आंसर क्या था? इसका आंसर है भिवानी। तो भिवानी डिस्ट्रिक्ट के बारे में भैया बहुत सारी चीजें पूछी जाती हैं, ये भी हमें याद रखना होगा। चलिए भिवानी के बारे में हमें थोड़ा सा जानना होगा। ये भी इसके देखो लॉजिक आप हमेशा याद रखिए, भिवानी डिस्ट्रिक्ट के आसपास क्या होता है, पर्टिकुलर यहाँ पर फैक्ट्रीज क्या हैं, इंडस्ट्रीज क्या हैं, ठीक है, तो तभी आप इनको अच्छे से याद रख सकते हैं। जहां तक बात आती है कि भिवानी डिस्ट्रिक्ट है उसे 1972 के अंदर स्टैब्लिश किया गया था। इसका एरिया की बात करें तो four double seven, four double seven eight kilometre square यहाँ पर है। अब यानी यहाँ पर आपको क्या पूछा जा सकता है मेनली, यानी पर्टिकुलर जगह कौन कौन सी यहाँ पर फेमस है, तो शाम के जो पंच तीर्थ हैं वो कहाँ पर है? भिवानी में है, ठीक है। रेड रोबिन दरागे हैं वो कहाँ पर है? भिवानी के अंदर है। अगर पूछा जाए यहाँ पर आपको इसके अलावा जैसे इंडस्ट्री पूछी जाए, जैसे मैंने अभी बताया है, ठीक है, तो ये भी यहाँ पर आपको याद रखना होगा। मेनली बस एक दो चार क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं, या पर्टिकुलर किसी प्लेयर या किसी फेमस पर्सन के बारे में पूछा जा सकता है यहाँ से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर क्वेश्चन की जानकारी देखते हैं। श्रवण कुमार के नाम पर हरियाणा में कौन से जिले का नाम पड़ा है? तो देखो श्रवण कुमार के नाम पर आपको बहुत ही सिंपल से याद रख लेना है, श्रवण से आता है तो सोनी पत से याद रख लेना है, ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल है सोनी। कैथल का युद्ध कब हुआ था? कैथल का युद्ध आपसे पूछा जाता है तो इसका सही आंसर क्या होगा? 1240 कैथल का युद्ध हुआ था। तो गाइज इसी प्रकार मैं आपको 30 से 35-40 क्वेश्चन की सीरीज लेकर आऊंगा, जिसमें से आपको मैं 30 क्वेश्चनों की बजाय 60 से 70 रिपीट करवाऊंगा। आपको सेशन कैसे लगा मुझे जरूर बताइएगा। आप सबने अपना बेशकीमती समय दिया, इसके लिए मैं आप सबका शुक्रिया करूंगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.